SRILANKA से मिली हार, अब भारतीय टीम के हेड कोच गौतम GAMBHIR के ऊपर उठाए जा रहे हैं सवाल। एक पूर्व भारतीय क्रिकेटर ने गौतम GAMBHIR की रणनीति पर साधा है निशाना और ROHIT-VIRAT को लेकर भी दिया है एक बड़ा बयान। तो क्या कुछ कहा है भारत के एक पूर्व क्रिकेटर ने, बताएंगे आपको इस वीडियो में, और वो कौन सा ऐसा बयान है जिसको लेकर वो गौतम GAMBHIR के ऊपर निशाना साध रहे हैं, सब कुछ बताएंगे। तो ऐसे में अंत तक बने रहिएगा हमारे साथ। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Sports Yaari और मैं हूं आपके साथ आकाश पांडे। बीते दिन भारत और SRILANKA के बीच कोलंबो में दूसरा वनडे मुकाबला खेला गया, जहां पर टीम इंडिया SRILANKA के गेंदबाजी के सामने बुरी तरीके से ढेर हो गई। 240 रनों का पीछा करते हुए भारतीय टीम तकरीबन 200 के करीब बनाकर ऑल आउट हो गई और टीम इंडिया को एक बड़ी हार का सामना करना पड़ा। तकरीबन 1100 दिनों के बाद SRILANKA ने वहां पर भारत के ऊपर जीत हासिल की और जुलाई 2021 के बाद SRILANKA इंडिया से कोई मुकाबला जीतने में कामयाब हुआ। तो ऐसे में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से भारतीय टीम की बादशाहत SRILANKA के ऊपर हावी थी। लेकिन इस ओडीआई सीरीज में हमें यह पूरी तरीके से उल्टी हवा बहती हुई नजर आई है, जहां पर हमने दोनों मुकाबलों में देखा है कि कैसे भारतीय टीम की बल्लेबाजी स्लो विकेट पर बुरी तरीके से एक्सपोज हुई है। अब ऐसे में हर कोई भारतीय टीम मैनेजमेंट और टीम के हेड कोच गौतम GAMBHIR के ऊपर काफी कुछ कह रहा है, काफी कुछ सवाल उठाए जा रहे हैं। कई लोगों का मानना है कि जैसी, जैसा उम्मीद लगाया जा रहा था कि गौतम GAMBHIR के आने के बाद टीम इंडिया एक अच्छी तरीके से परफॉर्मेंस देगी वहां पर और हार कतई बर्दाश्त नहीं होगी। लेकिन अगर आप अभी तक गौतम GAMBHIR के कार्यकाल को देखें तो अभी तक भारत ने 5 मुकाबले खेले हैं, जिसमें से इंडियन टीम ने 2 मुकाबले ड्रॉ करवाए हैं, टाई पर खत्म हुआ है और एक मुकाबला आप हार चुके हो। तो ऐसे में अब भारतीय टीम के इस परफॉर्मेंस के ऊपर हर कोई अपनी अपनी राय दे रहा है। अब यहां पर टीम इंडिया के पूर्व क्रिकेटर आशीष नेहरा ने गौतम GAMBHIR की रणनीति पर एक सवाल उठाया, जहां पर उन्होंने VIRAT और रोहित को लेकर भी काफी कुछ कहा है। तो सबसे पहले आपको वो स्टेटमेंट दिखा देते हैं जहां पर आशीष नेहरा ने कल होस्ट ब्रॉडकास्टर से बातचीत करने के दौरान गौतम GAMBHIR की रणनीति पर सवाल उठाए। आशीष नेहरा ने कहा, भारत को अगली सीरीज 2-3 महीने बाद खेलनी है, यह काफी कम देखने को मिलता है, इसलिए रोहित और KOHLI जैसे खिलाड़ियों से आगे मुझे लगता है कि इस श्रृंखला के दौरान अन्य खिलाड़ियों को मौका देने का बेहतर समय था। मैं जानता हूं कि GAMBHIR एक नए कोच है लेकिन और वह अनुभवी खिलाड़ियों के साथ कुछ समय बिताना चाहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि वह उन दोनों को नहीं जानते हैं। यानी कि अगर इस स्टेटमेंट को आप देखें तो आशीष नेहरा ने यहां पर क्लियर कट बताया है कि ROHIT SHARMA और VIRAT KOHLI का जरूरी नहीं था इस सीरीज में खेलना, क्योंकि इसके बाद आपको 2-3 महीने तक कोई भी व्हाइट बॉल फॉर्मेट नहीं खेलना है, जहां पर आपको अपना अगला व्हाइट बॉल फॉर्मेट मुकाबला खेलना है अक्टूबर में बांग्लादेश के खिलाफ। तो ऐसे में काफी समय था और ये एक अच्छा मौका था जहां पर रोहित और VIRAT की जगह नए खिलाड़ियों को आजमाया जा सकता था। अब इसके बाद आशीष नेहरा कहते हैं वह कोई विदेशी कोच नहीं है जो KOHLI और रोहित के साथ अपना समीकरण ठीक करना चाहते हैं, इसलिए यह उनके लिए नए खिलाड़ियों को आजमाने का अच्छा मौका था और घरेलू सीजन शुरू होने के बाद रोहित और KOHLI खेल सकते थे। मैं यह नहीं कह रहा कि यह गलत अप्रोच है, लेकिन यह एक सीरीज को लेकर नई रणनीति हो सकती थी। यानी कि अगर आशीष नेहरा की माने तो उनके हिसाब से इस सीरीज को बेहतर तरीके से अप्रोच किया जा सकता था, जहां पर नए खिलाड़ियों को मौका दिया जा सकता था, आप कुछ बेंच स्ट्रेंथ टेस्ट कर सकते थे। जहां तक बात रही ROHIT SHARMA और VIRAT KOHLI की, तो GAMBHIR का इक्वेशन ऐसा नहीं है कि दोनों के साथ इतना ज़्यादा खराब है कि वो यहाँ पर इक्वेशन बेहतर करना चाहते हैं, और ना ही वो कोई फॉरेन कोच है जो उनको टीम के साथ तालमेल बिठाने की ज़रूरत है। तो ऐसे में ये मौका था जहाँ पर आप नए खिलाड़ियों को टेस्ट करते और फिर यहाँ से कुछ निकालने की कोशिश करते इस सीरीज से, क्योंकि अगर आप देखें तो अगले सीजन, अगले साल आपको तीन वनडे मुकाबले और खेलने हैं चैंपियंस ट्रॉफी 2025 के पहले। तो ऐसे में जो आशीष नेहरा ये बात कह रहे हैं, इसमें कहीं ना कहीं वजन तो है, क्योंकि अगर आप देखो तो आपके पास ज़्यादा समय नहीं है कि आप अपने चैंपियंस ट्रॉफी के लिए टीम तैयार कर सके। और अगर आप अगर आप देखो उसमें तो ROHIT SHARMA, VIRAT KOHLI जैसे प्लेयर या जितने आपके सीनियर प्लेयर हैं उनका टीम के अंदर ऑलमोस्ट होना सर्टेन है। तो नए खिलाड़ियों में से आप किन किन को मौका दी, बुरी तरीके से फ्लॉप रही है, गेंदबाजों से नीचे नीचे के विकेट्स लिए नहीं जा रहे हैं, जिस तरीके से वेलालागे ने आपको परेशान किया है दोनों मुकाबलों में, ऐसा लग रहा है कि आप ऊपर वाले विकेट्स जल्दी निकाल लेते हो, लेकिन जहां बात आती है टेल आउट करने की, गेंदबाजों की हाथ पांव फूल जाते हैं वहां पर। और उसी तरीके से बल्लेबाजी में अगर आप देखें तो ऐसा लग रहा है कि पाटा विकेट पर बल्लेबाज बड़े अच्छे से स्कोर कर तो जाते हैं, लेकिन जहां धीमी विकेट आती है, जहां स्पिनर्स आपके सामने आते हैं, आपकी बल्लेबाजी बुरी तरीके से फंस जाती है वहां पर, और फिर आपके पास निकलने का कोई रास्ता नहीं होता। तो ऐसे में दोस्तों आशीष नेहरा के इस बयान के ऊपर आप सभी का क्या कहना है, हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और ये वीडियो और इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा, और अभी तक आपने Sports Yaari को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर लीजिएगा। अभी के लिए मुझे दे दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत।